नमस्कार दोस्तों, civil engineering support में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, आप में से बहुत सारे ऐसे व्यूअर हैं जो कि स्टेयर रूम यानी कि सीढ़ी रूम का अलग तरीके से किस तरह से उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि सीढ़ी के नीचे bathroom या फिर टॉयलेट किस तरह से बनाया जाता है या फिर बना सकते हैं। इस टॉपिक पे दोस्तों वीडियो की डिमांड कर रहे थे। चलिए डिटेल वीडियो मैं आपको देता हूँ और पूरी जानकारी इसको देखने के बाद में आप खुद से दोस्तों इस चीज़ का निर्माण कर पाएंगे। सबसे पहले लैंडिंग का जो लंबाई रखना है, जो कि इस केस में है, वो सात फीट दस इंच का है। एक अच्छा खासा आपको दोस्तों एरिया मिलने वाला है। चौड़ाई की बात कर ली जाए तो पाँच फीट चौड़ा दोस्तों ये bathroom हमारा होने वाला है। दोस्तों लगभग लगभग ये नॉर्मल bathroom से अगर डायमेंशन वाइज बात की जाए तो हाइट को अगर छोड़ दिया जाए तो इसमें आपको किसी भी तरीके का दिक्कत नहीं होने वाला है। अब दोस्तों हाइट को लेकर के बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न रहता है, तो चलिए मैं आपको बता दूं कि इसकी हाइट भी बहुत अच्छा रखा गया है। पाँच फीट दस इंच इसका टोटल हाइट जो है वो फर्श से रखा गया है, लैंडिंग का हाइट। और एक चीज़ और अच्छा किया गया है दोस्तों, आप इधर से अगर ध्यान देंगे ये दूरी जो है वो लगभग पाँच फीट छः इंच का है, ठीक है। और फिर उसके बाद में चार से पाँच इंच दोस्तों इसके नीचे दोस्तों डाउन में इस bathroom को बनाया जा रहा है। और वैसे भी दोस्तों ये bathroom है तो थोड़ा सा डाउन में ही होना चाहिए। और अंदर से अगर आप ध्यान से देखेंगे तो कुछ इस तरह से ये bathroom बनाया जा रहा है। और मेरी हाइट कम नहीं है, लेकिन फिर भी दोस्तों अच्छे तरीके से मैं इस पर खड़ा हो पा रहा हूँ। कहने का मतलब है आप दोस्तों इसमें bathroom के लिए तो थोड़ी सी आपको दिक्कत होगी अगर शावर वगैरह लगाना चाहते हैं, लेकिन टॉयलेट के लिए ये बहुत अच्छा जगह है दोस्तों। और इसमें ख़ास बात है कि एक वेंटिलेशन का भी जगह दोस्तों छोड़ा गया है, यहाँ पे वेंटिलेटर लगा दिया गया है। और कुछ इस तरह से दोस्तों वेंटिलेटर के बगल में अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ पे दरवाज़ा लगाने के लिए एक जगह छोड़ा गया है। तो अगर दोस्तों थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ तो अगर करना होगा और आप कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए रेडी है तो आप सीढ़ी के रूम के नीचे में जो हमारा लैंडिंग होता है उसके नीचे में bathroom और टॉयलेट दोनों का निर्माण आप करवा सकते हैं। वैसे वास्तुशास्त्र इसकी इजाज़त नहीं देता है, लेकिन दोस्तों जो भी न्यूक्लियर फैमिली है उनके पास बहुत ज़्यादा जगह ज़मीन नहीं होते हैं। और ये दोस्तों गेस्ट के लिए ये bathroom या फिर कोई भी आगंतुक है जिसको कि आप अपने कॉमन bathroom में दोस्तों इस्तेमाल उनको नहीं करने देना चाहते हैं तो इस तरह का bathroom का निर्माण करवा सकते हैं। फिर मिलते हैं, नमस्कार दोस्तों।